Good morning to all. How are you? I hope you all are fine. Today we will do the remaining exercise of lesson 2 annual haircut day. आज हम इंग्लिश के lesson two annual haircut day की जो रिमेनिंग एक्सरसाइज है वो करेंगे। इसमें हमें यहाँ पर एक पोयम दी हुई है। पोयम में एक गर्ल है। वो गर्ल जब कभी डर जाती है तो कौन से वर्ड का यूज करती है वो बताया है। कौन सा वर्ड बोल के उसे अच्छा फील होता है और डर कम लगता है वो बताया है। वो है बू। बू बोलने से उसका डर कम हो जाता है और उसको अच्छा लगता है। Now we will read the poem. If I see the big bad wolf I know what to do. There's a word that I must say boo. अगर मैं एक बिग मतलब बड़े, बैड मतलब बुरे और वोल्फ मतलब सियार, अगर मैं एक बिग बड़े बुरे सियार को देखती हूँ तो मुझे पता है मुझे क्या करना है। क्या करना होता है जब मैं बड़े सियार को देखती हूँ, मैं डर जाती हूँ तो मैं एक वर्ड जरूर, एक शब्द जरूर बोलती हूँ, वो होता है boo. If I ever hear a ghost going hoo hoo hoo, this is what I will say to him boo. अगर मैं एक घोस्ट मतलब भूत को सुनती हूँ, जा, वो जाते हुए जो हु हु करते हुए जाता है, तब मैं भी, तब फिर भी मैं क्या कहूँगी, boo. If I see an angry tiger snarling in the zoo, I will snarl right back and then I will say boo. अगर मैं एक एंग्री टाइगर, गुस्से वाले टाइगर को देखती हूँ जो स्नैरलिंग, स्नैरलिंग मतलब गुर्राना, जू में गुर्रा रहा है, I will snarl back right back, मैं वापस से उसे देखकर गुर्राऊंगी एंड मस्ट से फिर क्या कहूंगी, boo. If I am scared of anything, if I am scared of you, there is word that makes me brave, boo. अगर मैं किसी भी चीज से डरती हूँ या मैं आपसे डरती हूँ, तब मैं एक ही वर्ड है जो मुझे, जब मुझे डर लगता है तो एक वर्ड है जिससे मुझे बहादुरी मिलती है, बहादुर लगता है, वो क्या होता है जो मेरे को बहादुर बनाता है, वो है बू। जो लड़की है वो पोयम में वो डर जाती है, जब भी डरती है तो वह बू वर्ड का यूज करती है जो उसको बहादुर बनाता है। आप भी इस पोयम को लर्न करिए और वीडियो बनाकर हमें भेजिए। नाउ पोएट्री एप्रिसिएशन, यहाँ पर हमें क्वेश्चन आंसर दिए हैं, इनको हमें पढ़ना है और लिखना है। Now which animals are in the poem, animals कौन कौन से हैं इस पोयम में, तो इस पोयम में टू एनिमल्स है, wolf and tiger. How does, now two, how does the girl feel when she says boo. जब वो गर्ल बू बोलती है तो उसको कैसा फील होता है, she feels brave, उसको बहादुर जैसा अच्छी, अच्छा फील होता है। तो वो जब बू बोलती है तो उसको कैसा लगता है, brave type, she feels.
In the poem Boo and Hoo end with the same sound. ये जो पोयम है उसमें बू और हु एक सेम साउंड के साथ, मतलब इनका जो साउंड है वो सेम है। दे राइम, जो उनका साउंड है वो एकदम सेम सेम है। Find three more words in the poem that rhyme with the boo. अब हमें ये पोयम में से थ्री और वर्ड्स निकालने हैं जो बू जैसा साउंड करते हैं। तो कौन कौन से वर्ड है थ्री मोर? तो यहाँ पर एक है डू, फिर है you and zoo. Three more word कौन कौन से होंगे? Do, you and zoo. इसी टाइप से आप ये क्वेश्चन आंसर अपनी फेयर कॉपी में नोट करिए और इस पोयम का वीडियो बनाकर हमें शेयर कीजिए। Thank you.